आज के इस क्लास में हम पढ़ने वाले हैं टीसीएस ऑन सेल। सेल में हम किस प्रकार से टीसीएस टैक्स को एप्लीकेबल कर सकते हैं। मैं Tally Prime पर हूं, मैं कंपनी क्रिएट कर ले रहा हूं। ऑन सेल के नाम से मैं कंपनी क्रिएट कर ले रहा हूं। कंट्रोल ए से मैंने सेव कर लिया। यहाँ पर आपको टीसीएस जो दिख रहा है इसे आपको यस करना होगा। हमने यस किया। इसमें डिटेल भरना पड़ेगा आपको। टेन नंबर रजिस्ट्रेशन नंबर होगा टीसीएस का। एक रैंडम नंबर मैं यहाँ पर एंटर कर ले रहा हूँ। आप स्वयं को बताएं कंपनी है या फिर इंडिविजुअल है, जो भी आप बताएंगे। यहाँ पर सेट अल्टर डिटेल, जो भी आपके यहाँ टीसीएस को कलेक्ट करेगा उसका डिटेल यहाँ पर देना पड़ेगा। मैं यहाँ पर जो दे दे रहा हूँ, एक बस नाम टाइप करूंगा, बाकी पूरी की डिटेल आपको देनी होती है। पूरी पूरी नीचे जो दी गई डिटेल इस सबको आप भर लीजिएगा। कंट्रोल ए से मैंने इसको सेव कर लिया। कंट्रोल ए से मैं इसे सेव कर दूंगा और इस फीचर की सेटिंग को कंट्रोल ए सेव कर दूंगा। गेटवे ऑफ टैली पर आ चुका हूं मैं, बाउचर में चलूंगा। बाउचर में जो है एफ एट प्रेस करके आप सेल्स पे आ जाइए, क्योंकि हम सेल ही देखने वाले हैं। टीसीएस ऑन परचेज कैसे करते हैं इसका वीडियो मैंने बनाया हुआ है, आप आई बटन पर ऊपर क्लिक कर लीजिएगा और उस वीडियो को आप देख सकते हैं। तो अगर आपने जो है टीसीएस ऑन परचेज नहीं देखा तो आप जरूर देखिएगा। ये टीसीएस ऑन सेल है, यानी सेल करते समय किस तरह से हम टीसीएस को एप्लीकेबल करेंगे। यहाँ पर हम चलते हैं, एक पार्टी क्रिएट कर लेते हैं। अल्ट सी प्रेस करके मैं प्राइवेट लिमिटेड को मैं यहाँ पर बना ले रहा हूँ। इसका अंडर ग्रुप सन्ड्री डेटर हमने डेप्टर कर लिया। यहाँ पर नीचे आप आइएगा और जो दिया इस टीसीएस एप्लीकेबल इसको यस करिए और ये बताइए कि ये है कौन, कोई व्यक्ति है, इंडिविजुअल है, रेजिडेंट है, क्या है, जो भी आपको यहाँ बताना है आप उसे बता सकते हैं। तो हम यहाँ पर कंपनी रेजिडेंट कर देते हैं, बाकी की डिटेल आप यहाँ पर फिल करेंगे। कंट्रोल ए से मैं इसे सेव कर ले रहा हूँ। कंट्रोल ए से इसको सेव सेव। यहाँ पर अल्ट सी प्रेस करके आपको सेल्स अकाउंट का लेजर बनाना होगा, जिसका अंडर ग्रुप होगा सेल्स अकाउंट। हमने बना लिया। यहाँ नीचे आप आ जाइए, इस टीसीएस एप्लीकेबल में आप स्पेस बार प्रेस करेंगे और एप्लीकेबल को आपको सेलेक्ट करके एंटर करना है। और यहाँ पर जो है जाकर के आपको अल्ट सी प्रेस करना है और यहाँ पर जो है जो भी आइटम आप सेल कर रहे हैं उसका आपको कैटेगरी, यहाँ पर आपको नेचर जो है, नेचर ऑफ गुड्स डिफाइन करना होगा। आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं इस समय जो है ये टीसीएस कुछ सेक्शन है जिसके अंतर्गत जो है आपके यहाँ पर लिखी गई है कि क्या सेक्शन इस पर होगा। सेक्शन जो है two zero six, two zero six C है और उसमें क्या क्या जो है आइटम्स आते हैं, कौन कौन से जो है गुड्स और सर्विसेज जो आते हैं इसमें, और उस पर टीसीएस का रेट क्या लगता है, एक परसेंट, टू पॉइंट फाइव परसेंट। तो यहाँ पर आप alcoholic liquor for human consumption पर एक परसेंट का जो है, और यहाँ पर जो है timber obtained under forest lease है टू पॉइंट फाइव का है। तो इसी में से किसी एक आइटम को ले लेते हैं। हम यहाँ पर ले लेते हैं any other forest product not being timber और तेंदु लीव्स। तो मैं जो है फॉरेस्ट प्रोडक्ट का ही जो है यहाँ पर ग्रुप बना लेता हूँ जिसपे जो है टू पॉइंट फाइव परसेंट का जो है टीसीएस जो है यहाँ पर कलेक्ट होगा। तो चलिए चलते हैं हम अपने टैली पर। हम टैली पर आ गए हैं और यहाँ पर हम बना लेते हैं फॉरेस्ट प्रोडक्ट, जिसका हमने वहां पर देखा था 206C इसका सेक्शन था, और यहाँ पर जो है उसका जो रेट था 2.5, हम यहाँ पर टाइप कर लेंगे 2.5। बाकी की डिटेल जो है नीचे ऐसे एज इट इज रहने देंगे और कंट्रोल इसे हमसे सेव कर लेंगे। और फिर सेल्स अकाउंट को भी हम यहाँ पर सेव कर लेंगे। हमने सेव कर लिया। अब चलिए आइटम को सेल करते हैं। अल्ट सी प्रेस करेंगे और यहाँ पर हम क्या बेचने वाले हैं, तो मैं फॉरेस्ट आइटम लिख देता हूँ। यहाँ पर आप उसका ग्रुप बनाना चाहते हैं तो ग्रुप बना लीजिएगा और यहाँ पर अल्ट सी प्रेस करेंगे और उसको किस यूनिट में जो है हम सेल कर रहे हैं, यूनिट को जो है यहाँ पर डिफाइन करना होगा। तो मैं जो है मीट्रिक टन में कर लेता हूँ इसे और यहाँ पर जो एम टी एस हम टाइप सर्च करेंगे, कंट्रोल ए सेव कर लेंगे। हालांकि जो है ये जो आइटम है इसको अभी हमने परचेज किया नहीं है तो ये नेगेटिव में दिखाएगा। अगर मैं यहाँ पर कोई भी क्वांटिटी जैसे सेल करना है मुझे, मैं 100 की क्वांटिटी में 100 मीट्रिक टन में सेल कर रहा हूँ, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं नेगेटिव स्टॉक आ रहा है। तो मैं क्या करूँगा, बैक स्पेस से जाऊँगा फॉरेस्ट आइटम पे, कंट्रोल एंटर प्रेस करके, और नीचे आपको दिख रहा है क्वांटिटी, तो यहाँ पर जाकर के हम क्वांटिटी यहाँ पर ले लेते हैं, कितनी क्वांटिटी हमारे पास स्टॉक में है, उसका रेट हम जो है यहाँ पर रख लेते हैं 5000। और इस तरीके से जो है आप ओपनिंग बैलेंस ले लेंगे। अब जब आप जो है कोई भी क्वांटिटी में आप सेल करेंगे तो आपके पास स्टॉक है और सेल कर पाएंगे। तो हम इसे सेल कर लेते हैं 6000। आप देख लें इस प्रकार से जो भी फॉरेस्ट आइटम है उनको आप सेल कर सकते हैं। और फिर आपको क्या करना है, ये जो सब टोटल दिख रहा है सब टोटल के नीचे आप आइए और यहाँ पर अल्ट सी प्रेस करके जो है हम टीसीएस जो टैक्स है, टैक्स टीसीएस ऑन सेल, यहाँ पर जो है हम एक बना लेते हैं लेजर। ड्यूटी एंड टैक्सेस लेंगे, यहाँ पर टाइप ऑफ ड्यूटी में टीसीएस को सेलेक्ट कर लेंगे। और यहाँ पर जो है जो हमने ग्रुप बनाया था जिसका हमने सेक्शन भी डिफाइन किया था उसको यहाँ से हम सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद से जो है कंट्रोल ए प्रेस करेंगे और आप देखें यहाँ पर, तो यहाँ पर जो है 2.5 जो परसेंट हमने वहाँ दिया था 6 लैक्स का जो है इसने यहाँ पर कलेक्ट कर लिया है। तो इस प्रकार से जो है सेल्स वाउचर पर जो है आप टीसीएस ऑन सेल को एप्लीकेबल कर सकते हैं। टीसीएस जो टैक्स है उसको आप यहाँ पर कैलकुलेट कर सकते हैं। अब मैं इसे कंट्रोल ए से सेव कर दूंगा। यदि कोई क्वेश्चन है तो आप जरूर नीचे कमेंट करिएगा। आज के लिए सब इतना ही, धन्यवाद।